दल्ले पुलस के क्राइम ब्रांच के टीम मुक्खे मंत्री अर्विन केजवाल के आवाद पहुच चुकी है और केजवाल ने आरोप लगाया था कि उनके विदायकों को खरीदने की कोशिश हो रही है और इसी की शिकायत भार्ती जंता पार्टी ने पुलिस से की थी और बीजेपी ने जाच की मांगी है अब इस सलसले में दिल्ले पुलस क्राइम ब्रांच की टीम अर्विन केजवाल की घर पहुच गई है तोड़े देर का उनको इंतजार भी वहाँ करना पड़ा जो बार की थोड़ी दर पहले आपको हम तस्वीरे दिखा रहे थे हमारे सयोगी भी वहाँ पर जुड़े हुए हैं लेकिन ये पूछताच क्योंकि ये संगीन आरोप लगाया गया था इसको लेकर काफी गयमा गयमी का महौल भी देखने को मिला आतीशी ने वकाइदा प्रस कॉन्फर नहीं लेकिन क्राइम ब्रांच के टीम पहुंची हुई है चांदबिन करने के लिए इसी मामले में कि आखिर सत्यता क्या है क्या इसका कोई आधार है कोई तथ्य है और किस से किसने संपर्क किया इस बाबत क्या खबर है और क्या या फिर आधार हीन है तो जब ये नोटिस दिया गया जब दिल्ले पुलिस की अधिकारी महाँ पर पहुचे हुए हैं केजरवाल को नोटिस थमाने तो वो किस अधार पर आपको वो बयान हम सुनवा देते हैं जब आतीशी ने गंभीर आरोप लगाया था आमादमी पाठी के तरब से सुनिए ज़रा यह जो चंडीगड का चुनाव है यह दिखाता है कि पाप का घड़ा कैसे भर गया था जब पाप का घड़ा भर जाता है बहुत जादा तो फिर प्रकृति अपनी जाड़ू चलाती है वहाल अपनी जाड़ू चलाता है चीजों को ठीक करता है चंडीगड का चुनाव कहने को तो छोड़ा सा चुनाव था दस भाई दस किलोमीटर का इस छोड़ा सा शेहर है मेर का चुनाव था लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी पाटी चंडीगड के चुनाव में वोटों की चोरी करते हुए पकड़ी गई रंगे हातों पकड़ी ग लगी। तो दोश्कों चंडिगर भ हमें पकड़ेंक से हमें। नहीं हातों वीडियों के उपर पकड़ें वीडियों के उपर। इस शांतिपूर घरख पडर upward भोड़ीं पर्फी हो की ओ जदीख यह purity बार्?, तो आज भारती जंता पार्टी को इतना डल लग रहा है कि एक तरफ चुनाव में फ्रॉड करते हैं और दूसरी तरफ अब शांती पूल प्रदर्शन भी के अदेश में नहीं हो सकता चले इस खबर पर और जादा आप सबी तक जानकारी पहुचाते हैं और सीधा इस वक्रुक करते हैं हमारे साथ बारती जंता पार्टी के सांसर रमेश बिदूरी जी फोन लाइन पर जोचुके हैं जी बहुत गंबीर आरोप लगाया जा रहा है संगीन आरोप लगा रहे हैं कि बीजेपी वाले आप सब मिलकर उनके विधायकों को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन सत्यता क्या है क्या कहेंगे इसको लेकर देखो इनकी बे हायाई की हाद है अभी मुझसे पहले दी कोई कांग्रेश की आमादमी पार्टी की परवक्ता ही बोल रही होगी कि मुझसे लग रहा है इनको ये डर रहे हैं को जीवाल से भाई साब के जीवाल साब ने कहा कि हमारे विधायकों को 25 करोर रुपिया देने क केजीवाल को भी कहा हमारे परदेश सद्दक फरिंदर सद्देवान जब दोनों साथ चलते हैं और उसकी चांस करा हैं हमने ट्विट भी किया उसी दिन 30 तारिक को जिस दिन केजीवाल का बयान आया था कि CCTV कैमरे लगे हुमें आपने 15 लाक लगवाई दिल्ली में जो आप क करते थे आपके पास को रिकार्ड कॉल होगी आपको किसे नंबर दिया होगा ऐसे कौन बैखती हैं जिनोंने 15 क्रोड 25 क्रोड की ओफर दिये उनके नाम बताओ उनके खिलाब कारवाई होनी चाहिए देश में प्रश्टाचार कैसे खतम होगा अब क्राइम ब्रांच की टीम ने कमिशनर को जो हमने कहा इसकी जांच कराओ किसे ने रिश्वत देनी की ओफर दिये कौन ऐसे लोग हैं देश में रिश्वत गोटाले इस पर ही तो मोधी ज्रोक लगाने पे लगे हुए तो कमिशनर साब ने अब क्राइम ब्रांच को ये जांच सोपी है और क्राइम बा बताएंगे वो कौन सा सही समय चाहिए तो क्राइम ब्रांच के लोग पूछना चाह रहे हैं तो केजिवाल को बताना चाहिए कहरे है साथ विदायों को थोड़ने कोशिश होई सा संपर करने कोशिश होई लेकिन नाम अभी तक सामें नहीं आया तो क्या ये छबी धूमिल करने की कोशिश है? ने ने छबी धूमिल करने की कोशिश तो मैं ये बता रहूँ ना केज़िवाल को मालूम है वो जेल जाएंगे वो निरेटिव कर रहे हैं विक्टिम कार्ड खेल लेका क्योंकि उनको मालूम है चंडी गड़के उनके कॉर्पेटर ने उनके खिलाफ बोड़ दे दिया वो तो कहरे मां भी धांदली हो गई वहां इनके लोगों ने वोट अकर नहीं दिया है तो किसका कॉन जुम्यवार है जी अपने परिवार को केज़िवाल समा ले तो उनको डर है कि कहिं दिल्ली के विधायक भी बीजे पीमें ना भाग जाएं तो पहले से पहले ही तुमें जी ना अटकी की का मिले शुरू कर दो तो हम केज़िवाल सहां प्छापने पूछना चाहते हैं केज़िवाल सहां ने भी कहा था ने कीचड में कमल की रिखाय वहार करंगे जाड बूला करता था किसी पर आरोप ले उसकी चांच होनी चाहिए दो एजार बारे में थीड़ पर दिख्षित के खिलाप आ रहो है तो तो केजिवाल के विदायकों को तोड़ने के नाम बता है ठीक है रमेश बीदुरी साथ हमसे चुड़ने के लिए अपना पक्ष अपने पाइटी का पक्ष रखने के लिए बहुत बहुत शुक्रियां चलेगे हिमानशू मिश्रा का रूख करेंगे हबारे सयोगी मौजूद हैं स्रीम आवास के बाहर हर हल्चल पर उनकी नजर है हिमानशू क्या आप जानकारी देंगे क्या तस्वीरें हैं और क्या इसको लेकर ज आप वास देख गर तो देख रहा हैं जो सेक्योर्टी का इसी कम्रे के अंदर अभी भी एसईपी बैठे हुए है और सिक्योर्टी लेकिन कोई जवाब अंदर से नहीं आया है तो अभी इंतजार है लगातार इंतजार किया जा रहा है क्योंकि जो आरोप पहली लगाया गया था अपरेशन लोटस टू का उसके बाद आरोप लगाय जा रहा है अब भारती जनता पार्टी की तरफ से और भारती जनता पार्टी लगातार ये कह रही है कि उन लोगों के नाम बताएं जिन लोगों ने विधायकों से संपर किया भ्रसनाचार करने की कोई चीज़ की ताकि ये साफ हो सके अब वही जानने के लिए जब यहाँ पर टीम पहुंची हुई है और उसे अभी तक इंतजार है अंदर से मैसे जाने का तो आचुतोस अभी तक क्राइम ब्रांच की जो टीम पहुंची हुई है दुबारा पहुंची हुई है क्योंकि पहली बार शुकरवाद द झाल बनाई अपिए